अश्टरोइड बेन्नू यह शूद्र ग्रह हमारी दर्ती से आने वाले समय में टक्राना तै है दोस्तो जब यह बेन्नू नाम का अश्टरोइड हमारी दर्ती से टक्राएगा तब जापान के हिरोशिमा पर गिराएगए परमाणू बम से 80,000 गोना जादा उर्जात पैदा करेगा और यह टक्राव इतना भयानक होगा कि हमारी दर्ती पर से जीवन खत्रे में आ जाएगा तो दोस्तो वीडियो शूरू होने से पहले आपसे हमारी छोटी से रिक्वेश्ट है कि हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें क्योंकि हमारे चैनल पर आपको स्पेस एन एस्टरोइड से रिलेटेड खबरे मिलती रहेगी तो चले शूरू करते हैं एस्टरोइड बेन्नू यह एस्टरोइड बेन्नू तेजी से हमारी धर्ती की तरफ बढ़ रहा है इस एस्टरोइड की परिक्रमा कर रहे नासा के अंतरिक सियान ओसिरिस रेक्स ने कुछ चोका देने वाले खुला से किये हैं और नासा को कुछ चोका देने वाली तस्वीरे बेजी हैं जिसमें इस एस्टरोइड से धर्ती और चंद्रमा किसी बिंदू की तरह दिक रहे हैं इन तस्वीरों को देख कर नासा ने चितावनी जारी की है कि भविशी में अगर यह एस्टरोइड हमारी दर्ती से टकराता है तो हिरोशीमा पर गिराये गए परमानो बम से 80,000 गुना अधिक भयानक तबाई मचा सकता है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए आपको बता देख द्यूतिय विस्व युद्ध के दोरान 6 अगस्त 1945 को अमेरिका ने जापान के शहर हिरोशीमा पर एक परमानो बम गिराया था जिसमें लगभग एक लाख लोग मारे गए थे इस परमानो बम ने विस्वोट के दोरान 16 अग किलो टन TNT के बराबर उरजा छोड़ी थी और दोस्तों आपको बता देख बेन्नू 500 फूट लंबा और 8.7 करोड टन वजनी वाला सुद्र ग्रह है यह विशाल काय चट्टान एमपारी स्टेट बिल्डिंग से भी लंबा है वही एक्ष्ट्रोइड बेन्नू यह टाइटैनिक जहांच की तुल्ना में 1664 गुना भारी है वही विज्ञानिकों का कहना है कि अगर यह एक्ष्ट्रोइड हमारी धर्ती से टकराता है तो करोडों लोगों की जिन्दगी पल भर में खतम कर सकता है वही कुछ विज्ञानिकों का कहना है कि यह एक्ष्ट्रोइड मानव अस्थित्व की उत्पत्ति के पीछे कुछ रहश्यों को उजागर करने में मदद कर सकता है अमेरिका स्पेस एजन्सी नासा इस सुद्रग्रह को यानि इस एक्ष्ट्रोइड को नुकुलेर बम से खत्म करने की तयारी कर रहा है क्योंकि अंत्रिक्स में यह धर्ती के लिए सबसे बड़ा खत्रा है नासा ने हाइपर विलोसिटी एश्ट्रोइड मिटिगेशन मिशन फोर एमर्जन्सी रिस्पॉंस नमक एक स्पेस क्राप्ट का डिजाइन तियार किया है जो इस एश्ट्रोइड के धर्ती के करीब आने पर उसे खत्म करने के लिए परमानों हत्यार ले जाएगा और आपको बता देख नासा का स्पेस यान वर्तमान में इस एश्ट्रोइड की परिक्रमा कर इसकी जाच में लगा हुआ है इस अंतरिक सियान ने चौका देने वाली तस्वीरे धर्ती पर बेजी है इसी साल में 2020 में यह अंतरिक सियान इस एस्टरोइड की छटव पर उतरेगा वहाँ से इस एस्टरोइड के चटान के कुछ नमुने लेकर दर्ती पर वापस आएगा इस एस्टरोइड बेन्नू पर उस अंतरिक सियान को कुछ पानी के अवसिस भी मिले हैं दोस्तो स्पेस एन एस्टरोइड की रोचक खबर से जूड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करके बेल आकिंग को प्रेस करना बिलकूर न भूलें और हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें